अभी 28 फरवरी को जो गवर्नमेंट की तरफ से सोलहवीं किस्त का जो पैसा है किसानों को दिया गया है, इसके बारे में मैंने आपको अपडेट दिया था कि ये जो पैसा आपके खाते में आ चुका है। लेकिन उस वीडियो में मैंने ढेरों कमेंट ऐसे देखेंगे कि बहुत सारे किसानों ने ये मुझसे कहा है कि भाई मेरा जो पैसा है वो नहीं आया है। तो उसकी भी गवर्नमेंट ने एक लिस्ट जारी की है जिसमें कि आप चेक कर सकते हो कि आपको पैसा क्यों नहीं मिला है, क्या आपको करना है एक्शन, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले तो PM kisan Samman Nidhi योजना की जो ऑफिशियल वेबसाइट है P M Kisan dot G O V dot in, इसका जो लिंक है हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को दे रखा है, जिस पे क्लिक करके आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हो। जहां पर इस पोर्टल पर नीचे की तरफ आकर के आप अपना जो करंट स्टेटस है PM kisan Samman Nidhi योजना के अंदर जो भी इंस्टॉलमेंट आपको दी गई है उनकी जो स्थिति है आप जान सकते हो। यहां पर आपको ये ऑप्शन दिया गया है नो योर स्टेटस का। अब यहां पर इस पोर्टल पर एक खामी है कि जब भी गवर्नमेंट की तरफ से डीबीटी के माध्यम से आपके आधार कार्ड पर पेमेंट भेजा जाता है, लेकिन वो जो पेमेंट है इस पोर्टल पर थोड़ा देर में अपडेट होता है। तो इसका एक सोल्यूशन है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप चेक कर सकते हो कि ये जो पैसे हैं आपके खाते में किस खाते में गए हैं। पीएफएमएस की एक वेबसाइट है जिसका जो लिंक है वो भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, क्लिक करके आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हो। अब ये जो पोर्टल है ये डीबीटी के माध्यम से जितनी भी स्कीमें चलाई जाती हैं वो पेमेंट इसी पोर्टल के माध्यम से सेंड किए जाते हैं। अगर आधार इनेबल कोई पेमेंट सेंड किया गया है तो आपको इसी पोर्टल के माध्यम से पैसे भेजे जाते हैं। तो यहां पर हमें पेमेंट स्टेटस का जो एक आइकन दिख रहा है, इस आइकन पे आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा डीबीटी स्टेटस ट्रैकर, तो हमें इसी ऑप्शन का सिलेक्शन करना है। कुछ इंफॉर्मेशन बेसिक आप सभी से मांगी जाती है। सबसे पहले तो कैटेगरी के सेक्शन में आना है, आपको ये सिलेक्शन करना है कि भाई कौन सी स्कीम के बारे में आप पे आउट के बारे में जानना चाहते हो। तो इस वीडियो में हम जैसे कि PM kisan के बारे में जानने वाले हैं, तो यहाँ पर ये जो आइकन दिखाया गया pm kisan का, इसको हमें चूज करना है। देन आपको डीबीटी स्टेटस की टैब पे आना है। यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, एक तो है बेनिफिशियरी वैलिडेशन का, दूसरा है पेमेंट्स का। तो यहाँ पर पेमेंट का जो आइकन दिखाया गया है इस पे हमें क्लिक करना है। आपको यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपको PM kisan Samman Nidhi योजना के अंदर जब आपने अप्लाई किया था उस समय आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है, वो कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो एप्लीकेशन आईडी नंबर के सेक्शन में हम यहाँ पर अपनी जो आईडी है वो एंटर करेंगे। ये कैप्चा कोड जैसा है कैपिटल स्मॉल सेम वैसे ही यहाँ पर फिल करना है। और इसके बाद में हमें यहाँ पर सर्च का जो आइकन दिखाया गया है इस पर टाइप कर देना है। फार्मर की कंप्लीट डिटेल है हमारे सामने फेच होकर के आ चुकी है, जहां पर आप देखोगे कि अभी जो सिक्सटीन्थ installment का पेमेंट किया गया है, जो अभी गवर्नमेंट की तरफ से लेटेस्ट पेमेंट किया गया है, उसकी जो कंप्लीट डिटेल है यहां पर देख सकते हो। पेमेंट यहां पर सक्सेस हुआ है और ये जो पेमेंट है किस अकाउंट के अंदर गया है, यहां पर आप सभी को उसके कुछ लास्ट डिजिट दिखाए गए हैं। तो ये तो हो गया कि अगर आपको पेमेंट नहीं मिला है, आप किसी दूसरे अकाउंट में गया तो इस तरीके से चेक कर सकते हो। लेकिन अगर आपको पेमेंट मिला ही नहीं तो कैसे आपको चेक करना है उसके लिए बता देता हूं। तो इसके लिए आपको PM kisan Samman Nidhi योजना की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पे आओगे तो यहां पर गवर्नमेंट ने एक लिस्ट जारी की है, जितने भी किसानों को पेमेंट नहीं मिला है उस लिस्ट में आप चेक कर सकते हो कि कहीं आपका नाम शामिल तो नहीं है।
तो यहाँ पर आपको लिस्ट दिखाता हूँ, फिर उसका क्या करना है, कैसे आपको पेमेंट मिलेगा रुका हुआ, वो भी मैं आगे बताने वाला हूँ। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा एक्सटर्नल लिंक्स का, इस टैब पे आप क्लिक करोगे तो पहला जो ऑप्शन आता है सीएससी लॉगिन का, इसी लिंक पे आना है और यहाँ पर आपको अपनी जो CSC ID है वो इंटर करना है। अब अगर आप एक किसान हो, CSC ID नहीं है तो आप किसी सीएससी सेंटर पर जा करके अपना जो नेम है वो चेक करा सकते हो। पे हमें क्लिक करना है। देन आप सभी के सामने पेज का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके का आएगा। का ऑप्शन दिखेगा रिपोर्ट्स का, इस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा ई केवाईसी पेंडिंग रिपोर्ट। तो जैसे कि हम रूरल क्षेत्र से हैं, ग्रामीण क्षेत्र से हैं, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे मैंने सिलेक्शन किया है तो यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट यानी तहसील को चूज करने का जो ऑप्शन है वो आ चुका है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए हमने एक गांव का सिलेक्शन किया है और इसके बाद में हमें गेट डेटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप नीचे की तरफ देखोगे कि यहाँ पर हमारे सामने कुछ लोगों के जो नेम है वो आ चुके हैं, जहां पर इन लोगों को PM kisan Samman Nidhi योजना का जो पैसा है वो नहीं मिला है क्योंकि यहाँ पर इनके अकाउंट में प्रॉब्लम थी। तो इसलिए गवर्नमेंट ने पूरे ही गांव के जितने भी मेंबर्स थे उनकी जो लिस्ट है यहाँ पर दे रखी है। यहाँ पर कई सारे लोगों के मोबाइल नंबर भी दिए गए हैं, जिससे कि कोई सीएससी वाला अगर है तो वो यहाँ पर इनको कॉलिंग करके यहाँ पर इनकी जो केवाईसी है उसको फिक्स करा सकता है। तो इस तरीके से देखोगे कि ढेरों किसान हैं जिनका जो अकाउंट है उनमें कोई ना कोई प्रॉब्लम थी, इसी वजह से इन लोगों को जो पेमेंट है वो नहीं मिला है। और यहाँ पर आप सभी को अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है पीएम किसान योजना का वो आपको फिल करना है। यहाँ पर अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर अपना नहीं पता है तो यहाँ पर आपको नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर का ऑप्शन दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आधार नंबर के थ्रू या फिर आप मोबाइल नंबर को यूज करके अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो फॉरगेट कर सकते हो। अब जैसे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने PM kisan Samman Nidhi योजना के अंदर जो आपका अकाउंट है वो आपके सामने एक ओवरव्यू आ जाता है, जहां पर आप देख सकते हो कि PM kisan Samman Nidhi योजना के अंदर जो भी आपको इंस्टॉलमेंट दी गई हैं वो कब कब दी गई हैं, किस अकाउंट के अंदर गई हैं। इसी के साथ में कोई भी डिटेल अगर आपको अपडेट करना है, अपनी केवाईसी करना है तो यहां पर आपको ऑप्शन दिया गया है अपडेट योर डिटेल का। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप सभी लोग अपनी जो केवाईसी है वो कर सकते हो। इस ऑप्शन पे अगर आप टैप करोगे पर एलिजिबिलिटी आपको दिखाई गई है, जिसमें कि यहाँ पर मेजर तीन एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया होते हैं जो कि यहाँ पर ग्रीन टिक आपको लग करके यहाँ पर दिखते हैं। अब यहाँ पर तीनों ही टिक अगर ग्रीन से लगे हुए हैं तो आपके अकाउंट की जो हेल्थ है वो गुड है। कोई भी किसान ऐसा है जिसको लैंड सीडिंग में नो दिखता है या फिर ई केवाईसी उसकी नहीं हो रखी, यहाँ पर भी नो मेंशन किया गया है, या फिर आधार के अंदर अगर कोई भी क्रॉस आपको देखने को मिलता है तो आपको PM kisan Samman Nidhi योजना का जो पेमेंट है वो मिलने में प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पर इस पोर्टल पर आकर के आप अपनी जो डिटेल्स हैं वो चेक कर सकते हो। केवाईसी नहीं हो रखी है तो खुद से ऑनलाइन प्रोसेस से आप कर सकते हो। इसी के साथ में अगर आपके पास में कोई भी ऐसी फैसिलिटी नहीं अवेलेबल है जिससे कि आप अपनी जो केवाईसी है वो कर पाओ, तो आप किसी भी नज़दीक के सीएससी सेंटर पर जा सकते हो या फिर आप कृषि विभाग के जो ऑफिसर्स हैं उनसे मिल करके इस प्रॉब्लम को आप फिक्स करा सकते हो। तो खास करके इस वीडियो में आप सभी को यही इंफॉर्मेशन देनी थी कि PM kisan Samman Nidhi योजना के अंदर अगर आपको पैसा नहीं मिलता है तो किस तरीके से अपनी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स करना है।
तो यहाँ पर इस वीडियो को देख करके आप अपनी जो प्रॉब्लम है उसको चेक कर सकते हो, अगर कोई भी इशू है तो उसको फिक्स भी करा सकते हो। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर करना, चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना, और हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।